कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा वार है, कौन सा करण है, कौन सा योग है, शुभ मुहूर्त कब है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, ये सारी बातें हम आपको बताएंगे। इसके बाद बात करेंगे आज के महामंत्र की कि महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे, इसको जप करने से आपको क्या लाभ होगा। बारह राशियों के भी बारे में आपको विस्तार से बताएंगे कि आज की बारह राशियां की क्या स्थिति है, किसका भाग्योदय होगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन चिकित्सक बनेगा, कौन विधिवेत्ता बनेगा, किसको भूमि भवन से लाभ मिलेगा, कौन विदेश जाएगा, आयात निर्यात से किसको लाभ मिलेगा, किसका कैरियर खेल के क्षेत्र में निर्धारित होगा, ये सारी बात बताएंगे। किस रंग के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 27 अगस्त 2024, दिन है मंगलवार, तिथि है नौमी, रोहिणी नक्षत्र है, सूर्योदय हो चुका है सवेरे छह बज के ग्यारह मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छह बज के पैंतालीस मिनट पर, तैतिल करण है। आज चंद्रमा रहेगा वृष राशि में। शुभ मुहूर्त है बारह बज के तीन मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के तिरपन मिनट तक रहेगा। राहु काल है तीन बज के छत्तीस मिनट से लेकर के सायंकाल पाँच बज के दस मिनट तक रहेगा। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है वृष राशि में। वृष राशि में चंद्रमा अपनी उच्च की राशि पर होता है, तो आज आपकी जो भी महत्वाकांक्षाएं होंगी, जो योजनाएं बनाएंगे वो क्रियान्वित होगी। धन की स्थिति अच्छी होगी, नए तरह के कार्य होंगे और आपकी जो प्लानिंग होगी सफल होगी। धन धान की स्थिति मजबूत होगी और आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। राहु काल में कोई भी कार्य न करें। दिशाशूल में यात्रा करने से परहेज करें। अगर छोटी दूरी की यात्रा है तो दही, गुड़, केसर का तिलक लगा करके माता पिता का चरण स्पर्श करके यात्रा करें, यात्रा सुखद हो जाएगा। कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करना चाहते हैं, जैसे आपका नया कार्य करना चाहते हैं, गाड़ी खरीदना चाहते हैं, घर बनवाना चाहते हैं, तो आप क्या करें कि शुभ मुहूर्त में ही करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम नमो भगवते आंजनेयाय महाबलाय स्वाहा। यह जो महामंत्र है पवन पुत्र श्री हनुमान जी का है।
हनुमान जी की आराधना करने से व्यक्ति का चतुर्दिक विकास होता है, आत्मबल में वृद्धि होती है, अष्ट सिद्धि नौ निधि में सिद्धियां प्राप्त होती हैं और व्यक्ति अगर बढ़िया हनुमान जी की आराधना करता है तो उसको किसी प्रकार की परेशानी नहीं होती और शत्रुजीत होता है और उसके समस्त ग्रह उसके अनुकूल फल देने लगता है। तो आप इस महामंत्र का जप करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। जप कैसे करेंगे? आप लाल चंदन के माले से या रुद्राक्ष के माले से आपको एक माला तीन माला करना है। जब आप इस मंत्र का जप करें तो ध्यान रखें कि केसरिया कलर का वस्त्र धारण करें। अब हम।